और लड़ना शुरू कर देते हो, इधर वीडियो को स्टॉप कर।
अब बता।
ओ हेलो तेरी। हाँ तो भाई आज बहुत सारे ग्राफिक कार्ड आ गए हैं, तकरीबन सौ के करीब ग्राफिक कार्ड पड़े हुए हैं। और छोटे कार्ड जो कि बजट कार्ड, हमेशा लोग कहते हैं भाई महंगे कार्ड ही लेके आते हो, दो जी बी चार जी बी मतलब बीस हज़ार की रेंज के भी कार्ड्स आ चुके हैं। तो जल्दी जल्दी वीडियो तरफ चलते हैं, मैं वन बाय वन आपको बताऊंगा। और मेरे पास इस दफ़ा ना क्वांटिटी भी है, मतलब दस दस बीस बीस पीस भी आए हैं। तो let's go to the video. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नुमान खालिद और आप देख रहे हैं daddu charger gaming store की video Daddu charger gaming YouTube channel पर। और आज जो है ग्राफिक कार्ड की एक और वीडियो अपडेट स्टॉक आता रहता है, हर एक दो वीक बाद ग्राफिक कार्ड बिक के न्यू आ जाते हैं। लास्ट टाइम देखा अलमारी भरी हुई थी, दो वीडियोस मैंने की थी, थर्ड वीडियो है। हर वीक एक वीडियो ग्राफिक कार्ड की लाजमी आया करेगी क्योंकि अब स्टॉक बहुत ज़्यादा आने वाला है। प्राइसेस दिन ब दिन बढ़ रही हैं, उसके लिए माजरत सर प्राइस का मैं कुछ नहीं कर सकता, बट ऑनेस्टली हर कार्ड के ऊपर बहुत माइनर मार्जिन रख के मैं रेट लगाने लगा हूँ। तो हाँ, ये मेरी गारंटी होगी कि कार्ड का रेट अगर मार्केट में सम टाइम कुछ कार्ड का रेट ज़्यादा भी होता है हमारे पास, जाहिर सी बात है कार्ड हम साफ लेते हैं, तो आप कार्ड ले देख के लें। दो दिन की आपको रिफंड वारंटी भी हम देते हैं, वन मंथ की चेक वारंटी भी देते हैं, और कार्ड ख़राब हो जाए कुछ भी विदाउट एनी रीज़न, विदाउट नखरे किए हम वापस भी ले लेते हैं। तो आपकी जो पैसे हैं वो सेफ़ हैं, आपकी पाकिस्तान के किसी भी कोने से अगर ग्राफिक कार्ड लेंगे तो आपको मसला नहीं आएगा, ठीक है, ये मेरी गारंटी है। बाकी रेट कोशिश करूंगा आपको रेट अच्छा ही दें, बट हमेशा प्रोडक्ट की क्वालिटी को रेट से मैच किया करें। भाई सस्ते कार्ड गंदे कार्ड आते हैं वो मैं नहीं अक्सर सेल करता। अभी एक मैंने फाइव एटी मंगवाए थे, वो पच्चीस का मिल रहा था, मैंने कहा चलो छब्बीस का सेल कर देते हैं, बट उनकी हालत इतनी ख़राब थी मैंने वापस करा दिए। तो फाइव एटी अट्ठाईस पाँच सौ उनतीस पाँच सौ का मैं नहीं दे सकता, जो क्लीन कार्ड है वो इतने का ही है। खैर शुरू करते हैं वन बाय वन, छोटे कार्ड से लेके बड़े कार्ड तक। तो लेट्स गो। <clears throat> हाँ भाई तू गया नहीं है,
बारिश तेज हो रही है।
बारिश तेज हो रही है <laughs> तो तूने गीला परना लगाया हुआ पहले।
गीला परना क्यों रखा हुआ है?
यार इस सुबह आया था, मैं कहा गर्मी ज्यादा हो।
इधर आ, इधर आ तू, इधर आ, इधर आ तू, इधर आ, इधर आ, इधर आ, मैं लोगों को दिखाऊं कौन बंदा है, इधर आ, मैं लोगों को दिखाऊं ये कौन बंदा है।
और नहीं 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 इस
ये बंदा है जो तुम्हें बातें सुना रहा होता है। इधर आ, कैमरा इधर मोड़, कैमरा इधर मोड़। तो ये भाई ताहा है जो चैट्स पे सबको रिप्लाई करता है, और अगर आपको मेरे से बात करनी हो तो आप ताहा को बोल सकते हो कि नुमान से बात करा ले। बाकी एडिटर को तो सारे जानते ही हैं यार, चार चार दिन आता नहीं है, वापस चला जाता है। तो
बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।
टूट गया मैं तो अब।
एनीवे, सबसे पहले जो छोटे वन वन जीबी के कार्ड हैं वो मेरे पास डिफरेंट काफ़ी पड़े हुए हैं, तो ये मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। ये समटाइम डिस्प्ले के लिए आपको चाहिए होता है, पच्चीस सौ, तीन हज़ार, पैंतीस सौ की ये कार्ड मेरे पास थोड़े बहुत होते हैं, पाँच छः कार्ड पड़े होते हैं। ऊपर चलते हैं। टू जी बी में सबसे कम प्राइस में जो कि मोस्टली आप लोग लेते हो ना seven fifty T I, seven fifty T I card की जो प्राइस है ना वो तकरीबन सत्रह अठारह हज़ार मार्केट में चल रही है, उसकी प्राइस तो भाई नीचे आ ही नहीं रही, तो मेरे पास वो तो नहीं आया, but seven sixty two G B मिल जाएगा। बहुत नीट क्लीन कार्ड्स हैं, कंडीशन आप देख लें। Seven sixty two G B Zotac के ऑरेंज फैन में कंडीशन साफ है और ये seven sixty two G B है, ये आपको मिलेगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये का। डिलीवरी वगैरह सब अलग है, डिलीवरी और इसमें कोई गुंजाइश नहीं है, अगर आपने लेना है तभी आप कांटेक्ट करें, प्राइस में कमी हम मजीद नहीं करेंगे। उन्नीस हज़ार पाँच सौ का ये आपको मिल जाएगा। ये मेरे पास आठ यूनिट पड़े हुए हैं, आज क्या डेट है भाई, बाईस तेईस में I think, आज की डेट में आठ पड़े हैं मेरे पास। उसके बाद मेरे पास nine sixty two G B भी पड़े हुए हैं। Nine sixty two G B मैं आपको दिखा देता हूँ। एक ये ई वी जी ए का एक ही पड़ा है मेरे पास, ये वाला nine sixty two G B E V G A, और इसकी कंडीशन भी साफ सुथरी है। टेम्प्स इनके ऊपर हमने लिख के रखे हुए हैं, किसी का सेवेंटी है, किसी का सेवेंटी फाइव है, किसी का सेवेंटी फोर है, तो टेम्प्स अंडर एटी होंगे। ये जो ई वी जी ए वाला एक है, बाकी मेरे पास तीन यूनिट वाइट और तीन यूनिट ग्रे कलरफुल के आए हैं कार्ड, बड़े प्यारे कार्ड हैं। अगर आपको वाइट कार्ड चाहिए nine sixty two G B तो ये कार्ड है, और ये चेक करें, चाइना की इंपोर्ट है, चाइना से आई है, चाइनीज स्टैम्प भी लगी हुई है। नाइन सिक्सटी का जो एवरेज टेम्परेचर है seventy five to seventy seven degree तक होता है फुल लोड के ऊपर। तो ये क्लीन कार्ड आपको मिल जाएगा, एक वाइट और ये ग्रे में भी है, ग्रे कलर में भी है, ठीक है। ये मैं यूँ दिखा देता हूँ। तो ये जो दो कार्ड हैं nine sixty two G B, ये कोई भी कलर ले लें आपको पड़ेगा बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का। और वारंटी अगेन आपको जो इन वाले कार्ड्स की warranty by the way back end से हमें कम मिली है तो 15 डेज़ है, वैसे हम वन मंथ विद बॉक्स वाले की देते हैं, इसकी 15 दिन वारंटी है। बाकी एक से दो दिन आपको चेक करने के देंगे, अगर आप रिफंड लेना चाहते हैं, अगर कार्ड नहीं पसंद आता तो वापस हो जाएगा। उसके बाद nine sixty four G B, nine sixty four G B की बड़ी डिमांड होती है। जोटैक का कार्ड है, ये भी साफ़ सुथरा कार्ड है, और इसकी ये बैक भी मैं आपको दिखा देता हूँ, बैक प्लेट के बगैर होता है, और पाइप की कंडीशन भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये तो <clears throat> ये वाले कार्ड मेरे पास पड़े हुए हैं तकरीबन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कार्ड पड़े हुए हैं, ये भी मिल जाएंगे। और नाइन सिक्सटी फोर जी बी की इस टाइम जो प्राइस है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, बट स्टिल एक अच्छा कार्ड है एनवीडिया का। देखो ए एम डी पे जाओगे तो तीस हज़ार में आठ जी बी का कार्ड मिल जाता है, बट ए एम डी में, एनवीडिया में नहीं मिलता। तो एनवीडिया का जो ये चार जी बी का ये थर्टी की रेंज का, तो उनतीस हज़ार पाँच सौ प्राइस है नाइन सिक्सटी फोर जी बी की। उसके बाद मोस्ट डिमांडिंग कार्ड है टेन फिफ्टी टी आई, जो मैं मोस्टली नहीं लेता था, बस इस दफ़ा मैंने मंगवाए हैं क्योंकि बहुत लोग मांगते हैं। तो टेन फिफ्टी टी आई चार जी बी जोटेक का कार्ड है, वो भी कार्ड साफ होंगे इंशाल्लाह जो भी हम आपको देंगे, ठीक है। ये टेन फिफ्टी है four G B, ten fifty four G B आपको मिल, ये यहाँ से कंडीशन देखें आपको पता लग जाएगा, बहुत नीट क्लीन कंडीशन होती है।
ठीक है। आ, ये वाले जो कार्ड्स हैं आ, मेरे पास कितने पड़े हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात टेन फिफ्टी टी आई पड़े हैं। टेन फिफ्टी टी आई आपको माजरत के साथ भाई बत्तीस पाँच सौ का मिलेगा, इसकी प्राइस है ही ज़्यादा। अगर आप ये नहीं लेना चाहते तो मेरे पास सस्ते में रिप्लेसमेंट भी है, मैं लाजमी नहीं है, अगर आपकी डिमांड है तो आप ये ज़रूर लें। इसके बाद मेरे पास फाइव नाइन्टी भी तो है, फाइव नाइन्टी भी आपको थर्टी थ्री फाइव हंड्रेड में मिल जाएगा, आप ये ले लें। <clears throat> ये भी पड़ा हुआ है, लास्ट टाइम मैंने बत्तीस पाँच सौ में दिए थे बट अब ख़त्म हो गए हैं, दोबारा हज़ार पंद्रह सौ प्राइस भी ज़्यादा आई है। उसके बाद मेरे पास nine ten sixty three G B तो एक आध पीस पड़ा हुआ है, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ में मिल जाएगा, बट वो एक आध ही है ten sixty three G B. उसके आगे चले तो मेरे पास एनवीडिया में है ten sixty six G B Zotac, वो भी दिखा देते हैं। कार्ड साफ होंगे ये मेरी गारंटी है, ठीक है। ये बैक प्लेट वाला जोटैक का कार्ड है, सही हो गया, ये चेक करें। <clears throat> साइड से भी दिखा देता हूँ और इधर से भी दिखा देता हूँ। और ये चेक करें, ये टेन सिक्सटी थ्री जी बी की जो पोर्ट्स वाली साइड है, इसमें चार पोर्ट हैं, दो डी वी आई हैं, एक एच डी एम आई है, एक डी पी पोर्ट है और क्लीन नीट क्लीन कार्ड है। इसकी प्राइस आपको इस टाइम हम थर्टी एट थाउजेंड ही देंगे, बल्कि थर्टी एट भी नहीं, हम इस दफ़ा आपको दे देंगे thirty seven five hundred, ten sixty six G B. सही हो गया। टेन सिक्सटी सिक्स जी बी के मेरे पास पड़े हुए हैं आठ यूनिट और, और ये सारा जो स्टॉक है ये डबल ए टाइगर्स की तरफ से हमारे पास आता है, तो <clears throat> डबल ए टाइगर से आप डायरेक्टली भी परचेस कर सकते हैं, बट ये है कि आ, हमसे बाय करें उनसे बाय करें एक ही बात है। बट मैं तो ऑफकोर्स मेरे पास स्टॉक पड़ा हुआ है, आपको डिलीवरी हम दे देंगे, जहाँ भी जाना है कहीं भी डिलीवरी चाहिए मिल जाएगी भाई साहब, टेंशन नहीं है। टेन सिक्सटी सिक्स जी बी के अलावा मेरे पास sixteen sixty super six G B पड़े हैं। ए एम डी पे मैं आता हूँ, पहले मैंने कहा M D A M D को एनवीडिया को कवर कर लेते हैं। हाँ तो सिक्सटीन सिक्सटी सुपर में तीन चार वेरिएंट है, एक तो गीगाबाइट है, ठीक है, ये गीगाबाइट का वेरिएंट है। उसके बाद एम एस आई वेंटस है, ठीक है, ये एम एस आई वेंटस वाला वेरिएंट है, बैक से भी दिखा देता हूँ। उसके बाद मेरे पास असूस का एक ये एक ही पीस पड़ा हुआ है, असूस वाला लास्ट वीडियो में भी था, ठीक है, ये भी बैक प्लेट के साथ आता है। और असूस के अलावा मेरे पास जोटेक का भी पड़ा हुआ है एक आध, ठीक है, ये जोटेक वाला छोटा कार्ड जो होता है डब्बे के साथ। तो इनकी प्राइसेस मैं आपको बता देता हूँ, जो गीगाबाइट है वो फोर्टी टू फाइव हंड्रेड का पड़ेगा और जो एम एस आई है ये फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड का पड़ेगा। ये दोनों कार्ड्स मेरे पास अवेलेबल हैं। गीगाबाइट एक दो रह गए, एम एस आई के तीन चार कार्ड मजीद पड़े हैं और और भी आ जाएंगे, तो इस तरह से आपको ये कार्ड मिल जाएंगे। उसके बाद जो असूस का है ये आपको फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड का पड़ेगा, ये भी मिल जाएंगे, ये एक ही कार्ड है, ठीक है। टोटल ये भी आठ दस यूनिट हैं सिक्सटीन सिक्सटी सुपर के और ये मजीद आते रहेंगे, इनका मसला नहीं है। हाँ तो भाई फाइव एटी एट जी बी की बहुत डिमांड थी, मेरे पास बीस कार्ड आ चुके हैं असूस के, बिल्कुल नीट क्लीन कार्ड है, कार्ड की कंडीशन चेक करें, कार्ड बिल्कुल neat clean ten by ten card है और है भी असूस का। तो अगर आपको ये कार्ड बाय करें, मेरे पास बीस कार्ड आए हैं, बाकी वन बाय वन सारे कार्ड्स का आपको बता ही रहे हैं, बट इसकी जो प्राइस है वो उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये है। तो वैसे जो सफ़ायर का था वो अट्ठाईस पाँच सौ का था, वो मेरे पास ख़त्म हो गया है, और जो एक्स एफ एस है वो सताईस पाँच सौ, एक्स एफ एक्स सबसे सस्ता होता है। बट अगर आपको असूस का नीट क्लीन कार्ड चाहिए फाइव एटी एट जी बी, तो मेरे पास राइट now बीस पड़े हुए हैं। अगर आपने बाय करना है तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पर। बाकी कार्ड का वन बाय वन चेक करते हैं, वो भी देखें, ये बाद में आए थे तो मैंने अलग से ही वीडियो का पार्ट रिकॉर्ड किया आपके लिए। उसके बाद आ, मेरे पास कुछ छोटे कार्ड एक एक पड़े हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो Four seventy four G B का एक यूनिट पड़ा है जो कि आपको मिल जाएगा बाईस हज़ार पाँच सौ का, सॉरी तेईस हज़ार पाँच सौ का। और उसके बाद जो ए एम डी के कार्ड्स में है मेरे पास five ninety eight G B special edition blue colour का कार्ड है, ठीक है। ये कार्ड है, ये बड़ा फिट कार्ड होता है और इसकी कंडीशन भी आप देखें, इस तरह मैं आपको कंडीशन दिखा देता हूँ, बत्ती भी होती है इसके ऊपर, सही है। और पोर्टें वाली साइड भी, पोर्टें इसमें कौन कौन सी हैं, डी वी आई, दो एच डी एम आई, दो डी पी। आ, ये कार्ड आपको मिल जाएंगे, मेरे पास दस से ग्यारह कार्ड पड़े हुए हैं ब्लू एडिशन, और इस दफ़ा इसकी प्राइस है तैंतीस हज़ार पाँच सौ, बिल्कुल फाइनल प्राइस है और कंडीशन कार्ड की सबकी साफ़ है। उसके बाद थोड़े बॉक्स वाले कार्ड हैं तो सिक्सटीन सिक्सटी सुपर में इन्नो थ्री डी के दो तीन पीस पड़े हुए हैं। ये वाला <clears throat> ये भी साफ कार्ड है, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये विद बॉक्स है, दूसरा ओपन करते हैं जो ओपन हुआ हुआ था, ये वाला, ये है इन्नो थ्री डी का सिक्सटीन सिक्सटी सुपर, और ये विद बॉक्स आपको फोर्टी टू फाइव हंड्रेड में हम दे देंगे। ये मेरे पास दो तीन यूनिट्स ही हैं और वो मुझे कंफर्म नहीं है कि कब तक मेरे पास पड़े हुए हैं, वीडियो अपलोड तक होने तक हैं भी या नहीं, क्योंकि रोज़ रश होता है शॉप पे, सेल हो जाते हैं। इसके बाद एक और ऑप्शन है सिक्सटीन फिफ्टी फोर जी बी, ये एक ही यूनिट है मेरे पास, ये ज़्यादा नहीं है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत क्लीन है, गीगाबाइट का है, बहुत साफ कार्ड है, छोटू सा होता है, चार जी बी का कार्ड होता है, बट ये डी डी आर सिक्स का कार्ड है, ये चेक करें और यहाँ से भी देख लें, ठीक है। ये डी डी आर सिक्स का चार जी बी का कार्ड है, लेकिन इसकी जो ये गेमिंग में किसी बंदे ने यूज़ किया था और अभी मुझे देखे गया है, बहुत नीट क्लीन कार्ड है। अगर आपको एक सेफ साइड के लिए बिल्कुल साफ कार्ड चाहिए, डब्बे के साथ जो यूज़ बहुत थोड़ा हुआ हो, तो ये वो कार्ड है। तो ये आपको हम दे देंगे थर्टी फाइव थाउजेंड का, ये भी मिल जाएगा। उसके बाद सिक्सटीन सिक्सटी सुपर बॉक्स के साथ जोटैक, ये तो फोर्टी फाइव का पड़ेगा, और ट्वेंटी सिक्सटी सुपर हमेशा की तरह ये सिक्सटी फोर थाउजेंड पायलट का बहुत, ये बहुत साफ कार्ड है ट्वेंटी सिक्सटी सुपर, ये पूरी लॉट ही है बेसिकली, एक आई थी। और टेन एटी भी पड़ा है मेरे पास, कि एक और पीस आ गया है, ये गीगाबाइट का टेन एटी ट्राई फैन है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मिल जाएगा फिफ्टी थ्री थाउजेंड का, ये वो लास्ट वाली प्राइस है क्योंकि मुझे भी सेम प्राइस में कॉस्ट हुए हैं, फिफ्टी थ्री थाउजेंड में मिल जाएगा Gigabyte tri fan O C edition, ठीक है। Ten eighty T, ten eighty sorry not T I, ये आठ जी बी का कार्ड है। तो अगर आप हाई एंड गेमिंग करना चाहते हैं कम प्राइस में तो ये अच्छी, अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद आगे चलते हैं, साथ साथ मैं रख भी दूं, आ, बड़े कार्डों की तरफ चलूं, लेकिन मेरे पास एक टेन एटी टी आई पड़ा है, जोटैक एक्सट्रीम एडिशन, ये बहुत बेस्ट कार्ड है, बत्तियां शत्तियां बड़ी होती हैं इस कार्ड के अंदर, मैं तस्वीर लगा दूंगा अगर पॉसिबल हुआ, या आप सर्च कर लें जोटैक एक्सट्रीम टेन एटी टी आई। ये आपको पड़ेगा सिक्सटी टू थाउजेंड का, विदाउट बॉक्स है लेकिन बहुत नीट क्लीन कार्ड है। आ, उसके बाद फिर छोटे मोटे कार्ड आते जाते रहते हैं, तो आप पूछ भी लिया करें कि राइट now available क्या है हमारे पास। आ, बड़े कार्डों में थर्टी एटी पैलेट पड़ा है, थर्टी एटी पैलेट हम आपको दे देंगे वन फोर्टी का, थर्टी एटी पैलेट, ठीक है। उसके बाद हम आपको थर्टी एटी गीगाबाइट दे देंगे वन फिफ्टी का, गीगाबाइट थर्टी एटी वन फिफ्टी।
और ये भी मैं खोल के नहीं दिखा रहा क्योंकि मेरा मेन फोकस ये वाले ज़्यादा वाले कार्ड दिखाना था। और थर्टी एटी एम्प होलो जोटैक वन फोर्टी फाइव में मिल जाएगा। ये तीन कार्ड राइट नाउ अवेलेबल है मेरे पास बड़े। बाकी थर्टी नाइन्टी, फोर्टी सेवेंटी कुछ भी न्यू चाहिए वो भी मिल जाएगा। फोर्टी सेवेंटी ब्रांड न्यू की मैं अच्छी ऑफर देता हूँ, दो लाख बीस हज़ार रुपये में हम आपको दे देंगे। लास्ट टाइम होलसेल इतना रेट था, अभी मुझे थोड़ा अच्छा रेट मिला तो दो लाख बीस हज़ार रुपये में फोर्टी सेवेंटी ब्रांड न्यू जोटैक। उसके बाद कुछ बड़े कार्ड भी हैं फोर्टी एटी, फोर्टी नाइन्टी जो राइट नाउ दुकान पर मैं ला नहीं सका, वो स्टोर बंद कर दिया हमने। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बड़े कार्ड भी आपको दिखाऊंगा जो हैवी कार्ड हैं, लाइक फोर्टी एटी असूस टफ मिल जाएगा, forty eighty M S I Ventus मिल जाएगा, forty seventy T I M S I, forty seventy T I Zotac, वो सारे कार्ड मेरे पास आने वाले हैं, वो भी दिखाएंगे। और उनकी प्राइस तीन लाख से लेके पाँच लाख के दरमियान है। फोर्टी नाइन्टी रॉक स्ट्रिक्स भी मिल जाएगा ब्रांड न्यू सात लाख पैंतीस हज़ार रुपये का। ये सारे इन स्टॉक हैं, कुछ यहाँ जो आपको नज़र नहीं आ रहे वो भी आपको मिल जाएंगे, मेरे पास कार्ड आ रहे हैं। खैर इनके साथ सप्लाइयाँ भी वाइड रेंज में हैं। तो ये सारे कार्ड थे जो आपको दिखा दिए। तो आज की वीडियो काफ़ी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay tata bye bye, good night, अल्लाह हाफिज़।